एक तरफ Russia दो महीने से भी ज्यादा समय से ukraine में बमबारी कर रहा है, दूसरी तरफ Russia के बड़े-बड़े बिजनेसमैन, उनके परिवार वालों की मौत हो रही है। खास बात यह है कि जिनकी मौत हो रही है वो या तो पुतिन के इनर सर्कल का हिस्सा रहे या हैं। इन मौतों को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। एजेंसियों को शक है कि ये मौत हत्या है, जिन्हें आत्महत्या दिखाने की कोशिशें की जा रही हैं। सच तक पहुंचने के लिए जांच एजेंसियां मौत की इन गुत्थियों को सुलझाने में जुटी हुई है। आप देख रहे हैं Zee Hindustan डिजिटल, आपके साथ मैं हूं अल्पना। तो हाल ही में Russia के जाने माने बिजनेसमैन पचपन साल के सर्गेई प्रोटोसेनिया का शव एक स्पेनिश विला के बाहर लटका पाया गया था। इतना ही नहीं, उनकी तैंतीस साल की पत्नी नतालिया और उनकी बेटी मारिया को कुल्हाड़ी से काटकर मौत के घाट उतार दिया गया। जांचकर्ताओं ने शुरू में ये मान लिया था कि प्रोटोसेनिया, जो कि अगर हम करेंसी की बात करें Russia की रूबल है, तीन सौ तीस मिलियन संपत्ति के मालिक हैं, उन्होंने कोस्टा ब्रावा में अपने परिवार के साथ खुद को मार डाला था। लेकिन स्थानीय रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि सबूत पूरी तरह से आत्महत्या की तरफ इशारा करते ही नहीं हैं, क्योंकि उनके विला में कोई भी सुसाइड नोट हासिल नहीं हुआ। इसके अलावा मर्डर वेपन पर कोई उंगलियों के निशान नहीं थे। बिजनेसमैन सर्गेई प्रोटोसेनिया रूस की एक बड़ी नेचुरल गैस कंपनी नोवोटेक के डिप्टी चेयरमैन के तौर पर काम कर चुके थे। ये कंपनी और इससे जुड़े अधिकारी क्रेमलिन के बेहद करीबी माने जाते थे। कुछ ही दिन पहले ही रूस के एक और बिजनेसमैन इक्यावन साल के व्लादिस्लाव अवायव का शव उनके मॉस्को स्थित पेंट हाउस में सैंतालीस साल की पत्नी येलेना और तेरह साल की बेटी मारिया के साथ संदिग्ध हालत में बरामद हुआ था। हालांकि मीडिया रिपोर्ट्स में ये साफ नहीं हुआ कि इस परिवार की मौत हत्या है या आत्महत्या का मामला। अवायव पहले गज़प्रोम बैंक में उपाध्यक्ष रहे। रिपोर्ट्स के अनुसार ये वो बैंक है जो रूसी गैस दिग्गज गज़प्रोम के लिए काम करने के लिए बनाया गया था। इसके साथ ही वो पूर्व में क्रेमलिन के अधिकारी भी रह चुके थे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दोनों ही परिवार की मौत के मामले शक के दायरे में हैं। मीडिया रिपोर्ट्स कह रही हैं कि जांच अधिकारियों को ये शक है कि इन मौतों को आत्महत्या के रूप में बदला गया है, मगर इंटेलिजेंस एजेंसियां इन मौतों पर तफ्तीश कर रही हैं। टेलीग्राम चैनल मोजहेम ओबियास्नेट के अनुसार दोनों परिवार पुतिन के आंतरिक सर्कल से जुड़े हुए थे और इसी साल रूसी गैस उद्योग से जुड़े दो और प्रमुख अधिकारियों की संदिग्ध स्थिति में मौत हुई है। दोनों अधिकारियों के नाम अलेक्जेंडर टायलकोव और लियोनिद शुलमिन है। इसी के साथ कुछ समय पहले ही गज़प्रोम इन्वेस्ट में ट्रांसपोर्ट प्रमुख 60 साल के लियोनिद शुलमैन अपने बाथरूम के फर्श पर मृत पाए गए थे। उनकी मौत भी धारदार हथियार से वार करने की वजह से हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं कि गज़प्रोम बैंक रूसी तेल और गैस के भुगतान के लिए मुख्य चैनल्स में से एक है। ये वही नोवाटेक है जो पुतिन के करीबी मित्र गेनेडी टिमचेंको की को ओनरशिप में है और यही वो प्रमुख कंपनियां भी हैं जिनको हाल ही में क्रेमलिन द्वारा केवल रूबल में ऊर्जा का व्यापार करने के आदेश से बाहर रखा गया था। वहीं नोवाटेक रूस की दूसरी बड़ी नेचुरल गैस की सप्लायर कंपनी है जो कि पुतिन के बचपन के दोस्त प्योत्र कोल्बिन से भी जुड़ी हुई है, जो कथित तौर पर पुतिन के बेहद करीबी है। ऐसा माना जा रहा है कि संदिग्ध परिस्थितियों में पुतिन के लिए पैसे का प्रबंधन करने वाली दो प्रमुख निजी कंपनियों के प्रबंधकों के परिवारों की मौत रूसी व्यापार वर्ग के लिए एक झटके से कम नहीं है। फिलहाल तो इन मौतों की कड़ी काफ़ी उलझी हुई है, जिसे सुलझाने की कोशिशें हो रही हैं और इसके लिए रूसी और दूसरी विदेशी एजेंसियां जुटी हुई हैं। ये जानकारी आपको बहरहाल कैसी लगी ज़रूर बताएं। बाकी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए Zee Hindustan डिजिटल के साथ।